ये देखिए, Kadai Paneer बनी है ना बिल्कुल गाढ़ी रेस्टोरेंट जैसी। यह खाने में भी उतनी ही टेस्टी बनी है। Hello everyone, welcome to foods heaven. आज की रेसिपी है Kadai Paneer. सबसे पहले Kadai Paneer में डलने वाला सूखा मसाला बना लेंगे। एक पैन में एक तेज़पत्ता डाल देंगे, चार खड़ी लाल मिर्च डाल देंगे, दो दालचीनी डाल देंगे, पाँच काली मिर्च, तीन लौंग, दो इलायची, एक चम्मच जीरा डाल देंगे। अब इन सबको भून लेंगे। इसमें दो टेबलस्पून खड़ा धनिया भी डालना है। इसे स्टार्टिंग में ही डालना है सारे मसालों के साथ। अब इन सारे मसालों को तीन मिनट के लिए भुनेंगे। तीन मिनट हो चुके हैं, मसाले अच्छे से भुन गए हैं, इससे अच्छी स्मेल आ रही है। अब इसे पीस लेंगे और यही पीसा हुआ मसाला हम Kadai Paneer में डालेंगे। एक पैन में तीन चम्मच ऑयल डाल देंगे। तेल गरम हो गया है। ये देखिए, प्याज के और शिमला मिर्च के पीसेस हमें बड़े रखना है। इन पीसेस को हम स्टर फ्राई करेंगे। इन्हें पूरा पकाना नहीं है, बस दो मिनट के लिए इन्हें चलाएंगे और फिर निकाल लेंगे। ऐसा करके इन्हें Gravy में डालने से यह ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। दो मिनट हो चुके हैं, प्याज और शिमला मिर्च अच्छे से सौटे हो गए हैं। अब इन्हें एक प्लेट पर निकाल लेंगे। सेम पैन में Paneer को भी स्टर फ्राई कर लेंगे। Paneer का कलर हल्का चेंज होने तक ही इसे भुनना है, बहुत ज़्यादा लाल करने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, Paneer का कलर हल्का चेंज हो चुका है। अब इसे एक प्लेट पर निकाल लेंगे। फिर से सेम पैन में छः लहसुन डाल देंगे, तीन इंच अदरक को काट के डाल देंगे, तीन प्याज को रफ चॉप करके डाल देंगे। मतलब प्याज के पीसेस को छोटा या बड़ा जैसा चाहे इसमें काट के डाल सकते हैं, क्योंकि फाइनली इसे पीसना ही है। इसे दो मिनट के लिए भुनेंगे। अब इसमें दस काजू डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और प्याज का कलर चेंज होने तक इन सबको पकाएंगे। प्याज का कलर हल्का चेंज हो चुका है। अब इसमें दो रफ चॉप किए हुए टमाटर डाल देंगे। उसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टमाटर को तब तक पकाना जब तक यह गल ना जाए। आप चाहते हैं टमाटर जल्दी गल जाए तो इसे ढककर पकाएं या इसमें थोड़ा सा नमक डाल दें। ये देखिए, टमाटर अच्छे से गल गए हैं। गैस को बंद कर देंगे। इस मिक्सचर को ठंडा होने के बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर अच्छे से पीस लेंगे। अब एक पैन में एक चम्मच घी डाल देंगे। अब इसमें प्याज टमाटर का पेस्ट डाल देंगे। एक मिनट के लिए अच्छे से इसे चला लेंगे। इसे बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने ऑलरेडी इसे पकाकर पीस कर डाला है इसमें।
एक मिनट हो चुके हैं, अब इसमें मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। एक बड़ा चम्मच जो मसाला हमने स्टार्टिंग में पीसा था वो डाल देंगे। इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें और कोई मसाले ऐड करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर नहीं है तो आप उसकी जगह आधा चम्मच रेगुलर लाल मिर्च पाउडर डाल दें। मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब इसमें स्टर फ्राई किए हुए प्याज और शिमला मिर्च डाल देंगे। इसे भी अच्छे से Gravy के साथ मिक्स कर लेंगे। बस एक मिनट के लिए चलाना है। इसमें एक कप पानी डाल देंगे। जिस ग्राइंडर जार में मसाले को पीसा था उसी में पानी खंगाल के डाल दिया है। दो मिनट के लिए इसे चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। अगर आप Gravy को गाढ़ा रखना चाहते हैं तो बहुत ज़्यादा पानी ना ऐड करें। अब इसे ढककर पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटा देंगे और इसमें स्टर फ्राई किया हुआ Paneer भी डाल देंगे। Paneer को Gravy के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। इसे एक बार चला लेंगे जिससे जो नमक है वो Gravy के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसे फिर से ढककर चार मिनट के लिए पकाएंगे। चार मिनट हो चुके हैं, Kadai Paneer लगभग पक चुकी है। लास्ट में थोड़ी सी धनिया की पत्ती डाल देंगे और साथ में तीन चम्मच क्रीम डाल देंगे। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। क्रीम डालने के बाद ये देखिए Gravy का कलर थोड़ा चेंज हो गया है और Gravy और गाढ़ी हो जाती है। अगर आपके पास क्रीम नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसे छोड़ भी सकते हैं। क्रीम के बिना भी आपकी Kadai Paneer टेस्टी लगेगी। Kadai Paneer बिल्कुल रेडी है। अब इसे एक बोल में सर्व करेंगे। Kadai Paneer में जो हमने खड़े मसाले पीस के डाले हैं उसकी वजह से इसे बहुत अच्छी स्मेल आ रही है और रेस्टोरेंट की तरह बिल्कुल गाढ़ी Gravy बनी है और खाने में भी उतनी ही टेस्टी बनी है। Kadai Paneer को आप रोटी, पराठा या नान किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। अगर आपको Kadai Paneer की यह रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।